हेलो एवरीवन, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। यूपी टेट एग्जाम को लेकर बड़ी अपडेट है, तो चलिए देखते हैं क्या अपडेट है। आई थिंक आपका एग्ज़ाम जो 23 जनवरी को होने वाला था वो संकट उस पर आ चुके हैं, वो एग्ज़ाम नहीं होगा। तो क्यों नहीं होगा, चलिए देखते हैं पूरी वीडियो में, बस वीडियो के साथ बने रहिएगा। यहाँ पर है कि यूपी टेट 23 जनवरी को होने वाले उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन फिर से संकट में, उसके ऊपर काले बादल मंडरा रहे हैं और अभ्यर्थियों का डर बना हुआ है। यूपी टेट परीक्षा बढ़ते कोरोना के मामले को चलते हुए फिर से टल जाने की बात की जा रही है। वहीं पर कोरोना संक्रमण जो कि आपका ओमिक्रॉन नाम से वेरिएंट के अन्य देशों के साथ भारत में भी बढ़ने की संभावना तेजी से व्यक्त की जा रही है। उत्तर प्रदेश में कोरोना मामले को लगातार बढ़ते जा रहे हैं और रविवार को यूपी में उनसठ केस पाए गए, जबकि वहीं पर गाजियाबाद में 16 और लखनऊ में 12 केस, गौतम बुद्ध नगर में 5 केस दर्ज किए गए और 4 महीने में 22 दिन तक इतनी बड़ी संख्या में केस सामने आया है कि ओमिक्रॉन के प्रसार के बीच यूपी सरकार परीक्षा नियामक प्राधिकारी यहाँ पर देख सकते हैं, उनके लिए पूरी तरह से सुरक्षा का साथ और परीक्षा आयोजित करने की जिम्मेदारी है। अभ्यर्थियों के लिए प्रोत्साहित बरतने हुए जो है एक बड़ी चुनौती है। वहीं पर ओमिक्रॉन को देखते हुए देश के विभिन्न राज्यों में कई तरह की पाबंदियां लगाना शुरू हो गई हैं। तो इस प्रकार से छात्रों में काफ़ी डर बना हुआ है कि आई थिंक एग्ज़ाम होगा या फिर नहीं होगा यूपी टेट का। तो अभी तक ऐसी कहीं भी पुष्टि नहीं हो पाई है ऑफिशियली कि आपका एग्ज़ाम 23 तारीख को नहीं होगा, लेकिन सूत्रों के मुताबिक अपडेट निकल कर आ रही है कि आपके एग्ज़ाम टल सकती है। तो अगली वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें कि आपका एग्ज़ाम 23 जनवरी को होगा या फिर नहीं होगा। तो इस बात को जानने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। पल पल की अपडेट सबसे तेज सबसे पहले आपको मिलेंगे BHEEMA CHITRA यूट्यूब चैनल पर। सो दोस्तों, thank you for everyone, please subscribe and share now.